नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता टीवी और आपके साथ मैं हूं अमित शर्मा। इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें, Haryana कांग्रेस से जुड़ी ये बड़ी जानकारी आपको हम दे रहे हैं। ऐलनाबाद उपचुनाव को लेकर कांग्रेस पार्टी की ओर से अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया गया है। कांग्रेस पार्टी ने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है और जो जनता टीवी लगातार आपको बता रहा था वही हुआ। Pawan beniwal को उम्मीदवार बनाया है कांग्रेस पार्टी ने अपना। Pawan beniwal ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार होंगे। ऐलनाबाद उपचुनाव से जुड़ी इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है और Pawan beniwal के नाम पर कांग्रेस पार्टी ने मुहर लगा दी है। Pawan beniwal जिनका नाम लगातार चर्चाओं में था, जनता टीवी भी इससे पहले लगातार आपको बता रहा था कि Pawan beniwal कांग्रेस पार्टी की ओर से ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए कांग्रेस के प्रत्याशी हो सकते हैं और कुछ ऐसा ही अब देखने को मिला है। कांग्रेस पार्टी ने आधिकारिक ऐलान इस बात का कर दिया गया है कि Pawan beniwal ऐलनाबाद उपचुनाव में कांग्रेस पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे, कांग्रेस पार्टी की ओर से वो उम्मीदवार होंगे। इस वक्त की ये बड़ी जानकारी आपको हम दे रहे हैं। और चलिए सीधा रुख करेंगे दिल्ली का, जहां से हमारे संवाददाता स्पर्श हमारे साथ जुड़ गए हैं। ज्यादा जानकारी के साथ स्पर्श, Pawan beniwal का नाम जो कि लगातार चर्चाओं में था और जनता टीवी भी लगातार ये बात बता रहा था अपने तमाम दर्शकों को कि Pawan beniwal के नाम पर दांव खेल सकती है कांग्रेस पार्टी और कुछ ऐसा ही अब देखने को मिला है। स्पर्श, सुन पा रहे हैं क्या आप? आवाज आ रही है आपको हमारी?
देखिए बिल्कुल कांग्रेस ने हाल ही में भारतीय जनता पार्टी से टिकट पर चुनाव लड़ चुके पवन बेनी जी अमित।
जी जी बोलिए बोलिए।
देखिए बिल्कुल कांग्रेस की तरफ से ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए Pawan beniwal को उम्मीदवार बनाया गया है। हम लगातार यही कह रहे थे आ, कि Pawan beniwal को जो है कांग्रेस की तरफ से मैदान में उतारा जा सकता है। पिछले दिनों ही Pawan beniwal को कांग्रेस में कुमारी शैलजा के द्वारा आधिकारिक तौर पर जो है शामिल करवाया गया था। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से पिछले दिनों वो चुनाव भी जो है ऐलनाबाद में लड़ चुके हैं और दूसरे नंबर पर जो है वो रहते हुए जो है नजर आए थे। ऐसे में अब दिलचस्प मुकाबला जो है ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए हो गया है। इनेलो की तरफ से अभय चौटाला, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से गोविंद कांडा, जिनको भी पार्टी नया नया जो है अपनी पार्टी में ज्वाइन करवा कर लेकर आई थी, और अब कांग्रेस की तरफ से भी एक नया जो नया चेहरा है Pawan beniwal, उनको जो है यहां पर जो है मैदान में उतारा गया है। सीधे तौर पर अगर कहें तो कुमारी शैलजा की कहीं ना कहीं जो है इस पूरी टिकट आवंटन में जो है चलती हुई नजर आई है, क्योंकि हमने जब विवेक बंसल से खास बातचीत भी की थी तो उन्होंने कहा था कि हमने कुमारी शैलजा को जो है कहीं ना कहीं अधिकृत किया है कि वो आज देखेंगे कि ऐलनाबाद से कौन जो है उपचुनाव के लिए उम्मीदवार हो सकता है।
जी।
ऐसे में अब कांग्रेस की तरफ से भी Pawan beniwal पर जो है दांव लगा दिया गया है, तो दिलचस्प मुकाबला जो है ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए निकलकर अब पूरी तरीके से सामने आ रहा है।
बिल्कुल स्पर्श, कहा जा रहा है कि ये त्रिकोणीय मुकाबला होगा और इनेलो की ओर से, क्योंकि अभय सिंह चौटाला एक बार फिर से चुनावी मैदान में, लेकिन जो जानकार हैं, जो तमाम दिग्गज पत्रकार हैं, उनसे भी हमारी बातचीत हो रही थी, उनका यह कहना है कि बेहद कड़ा मुकाबला इस बार देखने को मिल सकता है, यानी कि इनेलो पार्टी के लिए भी इतना आसान नहीं रहने वाला है ये उपचुनाव।
देखिए, बिल्कुल निश्चित तौर पर यह चुनाव जो है अब त्रिकोणीय कहीं ना कहीं जो है साफ तौर पर कहा जा सकता है। एक एक पार्टी की अगर हम बात करें, सबसे पहले इनेलो की बात करें तो इनेलो ने जिस मसले को लेकर ये सीट छोड़ी थी, अभय सिंह चौटाला ने कृषि कानूनों के विरोध में वो सीट छोड़ी थी, किसान आंदोलन के विरोध में वो सीट छोड़ी थी। स्थिति अभी कोई बदली नहीं है और इसी को लेकर जो कांग्रेस है और जो भारतीय जनता पार्टी है वो अभय सिंह चौटाला को घेरती हुई नजर आती है कि आखिरकार जब कृषि कानून रद्द नहीं हुए, स्थिति नहीं बदली है, तो वापस मैदान में अभय चौटाला क्यों उतर रहे हैं और क्यों उन्होंने सीट छोड़ी थी। तो ये सबसे बड़ी चैलेंज जो है अभय चौटाला के सामने निकलकर सामने आएगी। अब अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी आ, के तरफ से गोविंद कांडा को मैदान में उतारा गया है। वो आ, जो है सिरसा क्षेत्र में आ, जो है प्रभाव जो है अपना रखते हुए नजर आते हैं। उसी तरीके से जिस तरीके का प्रभाव चौटाला परिवार का जो है ऐलनाबाद में कहा जाता है, तो ऐसे में निश्चित तौर पर बीजेपी के कैंडिडेट के सामने किसान आंदोलन में जिस तरीके का विरोध देखने को मिल रहा है वो एक बड़ी चुनौती जो है कहीं ना कहीं होने वाली है। और अब कांग्रेस के प्रत्याशी Pawan beniwal की बात करें, जो कि पिछले अगर चुनाव की बात करें जिसमें अभय चौटाला जीतते हुए नजर आए थे, उसमें दूसरे नंबर पर आते हुए नजर आए थे, तो उनके सामने ये चुनौती रहेगी कि वो अपना जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है कांग्रेस का बड़ौदा उपचुनाव जीतने का, उसको किस तरीके से जो है आगे बढ़ाती हुई जो है नजर आती है। तो ऐसे में अब तीनों ही पार्टियों के सामने अपनी अपनी चुनौतियां हैं, अपनी अपनी दावेदारी तीनों ही पार्टियों की तरफ से जो है दे दी गई है।
जी।
लेकिन अब जनता किस पर भरोसा जताती हुई नजर आएगी वो काफी महत्वपूर्ण रहेगा। लेकिन तमाम पार्टियां अपने उम्मीदवार जो है फिलहाल मैदान में उतार चुकी हैं।
बिल्कुल, आप हम ये भी जानना चाहेंगे स्पर्श, क्योंकि बेहद महत्वपूर्ण ये उपचुनाव है, हालांकि एक ही सीट है, लेकिन उसके बावजूद भी किस तरीके से तमाम पार्टियों ने पूरी जोर आजमाइश सीट को जीतने के लिए कर दी है, वो हम साफ तौर पर देख सकते हैं। तो जो चुनावी मुद्दे हैं, मुद्दा क्या कुछ रहने वाला है और किसान आंदोलन का, लखीमपुर खीरी मामले का इस पूरे उपचुनाव पर कितना असर पड़ सकता है? स्पर्श।
देखिए बिल्कुल अमित, कई सारे मुद्दे जो है अब इस ऐलनाबाद के उपचुनाव में निकलकर सामने आएंगे। गठबंधन सरकार, जननायक जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी जिस मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी वो चुनाव होगा। प्रदेश में जिस तरीके से उन्होंने पारदर्शी तरीके से सरकार चलाई है, नौकरियां जिस तरीके से बांटी है, या फिर कहे कि आज जो ट्रांसफर पॉलिसी थी वो किस तरीके से स्पष्ट जो है होती हुई नजर आई है। इसके साथ साथ विकास के मुद्दे पर जो है प्रदेश सरकार यानी गठबंधन सरकार जो है जननायक जनता पार्टी और बीजेपी चुनाव लड़ती हुई नजर आएगी।
जी
अब अगर हम विपक्षी पार्टियों की बात करें, इनेलो की बात करें, तो साफ तौर पर वो किसान आंदोलन के मुद्दे को बुनाने की जो कोशिश है वो करती हुई नजर आएगी। लेकिन इस बीच कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस जो है तमाम मुद्दों को लेकर, चाहे वो किसान आंदोलन का मुद्दा हो, रोजगार का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, अर्थव्यवस्था का मुद्दा हो, या फिर पिछले दिनों जिस तरीके से कांग्रेस लगातार यह आरोप लगा रही थी कि शराब घोटाला है, धान घोटाला है, इन तमाम मुद्दों को लेकर जो है कांग्रेस मैदान में उतरती हुई नजर आएगी। इसलिए जो है तमाम पार्टियों के लिए ये ऐलनाबाद चुनाव जो है काफी बड़ी चुनौती होता हुआ नजर आ रहा है।
बिल्कुल, स्पर्श, क्या इसको त्रिकोणीय मुकाबले के रूप में ही देखा जाए या फिर आपको लगता है कि दो पार्टियों के बीच में ज्यादा टक्कर देखने को मिल सकती है? एक तरफ गठबंधन होगा, दूसरी तरफ कांग्रेस होगी, तीसरी तरफ इनेलो पार्टी होगी, तो ये त्रिकोणीय मुकाबला इसको माना जाए या फिर सिर्फ हमें दो पार्टियों के बीच में ये जबरदस्त मुकाबला देखने को मिल सकता है?
देखिए, अभी तक अगर बात करते हैं जिस तरीके से तमाम पार्टियों ने अपने अपने कैंडिडेट उतारे हैं वो बड़े ही सोच समझकर रणनीतिक तौर पर उतारे गए हैं ताकि मुकाबले में तमाम पार्टियां जो है अपनी अपनी जो जीत का दावा है वो मजबूती के साथ जो है उतरते हुए जो है नजर आ सके।
हम्म
निश्चित तौर पर हम ऐलनाबाद को देखें तो वहां पर चौटाला परिवार का जो प्रभाव है वो ज्यादा देखने को मिलता है। इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने जब गोविंद कांडा को उतारा तो वो परिवार भी वहां पर जो है सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक कार्य जो है उस क्षेत्र में कराता हुआ नजर आता है। ऐसे में जो गोविंद कांडा है वो भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मजबूत उम्मीदवार है। और अब Pawan beniwal की बात करते हैं तो पिछला जो विधानसभा चुनाव हुआ था Pawan beniwal दूसरे नंबर पर जो है रहते हुए नजर आए थे, यानी Pawan beniwal ने भी जो वोट है वो जो है कहीं ना कहीं एकत्रित किए थे।
हम्म
ऐसे में कांग्रेस ने जो है Pawan beniwal पर जो है दांव लगाते हुए कांग्रेस नजर आई है। तो ऐसे में त्रिकोणीय मुकाबला अब जो है पूरी तरीके से सामने खड़ा है। जनता किसको चुनेगी उसके लिए इंतजार करना होगा, लेकिन पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत और या फिर कहें कि तमाम जो समीकरण है वो ऐलनाबाद चुनाव के लिए जो है उतारते हुए नजर आए हैं।
बिल्कुल, यानी स्पर्श आप ये कह रहे हैं कि जीते चाहे कोई भी, लेकिन फाइट जबरदस्त होगी, फाइट जबरदस्त तरीके से होगी, इस बात का अंदाजा हम लगा सकते हैं क्योंकि सभी पार्टियों ने बड़े सूझबूझ के साथ अपनी रणनीति के तहत अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है और इसलिए उम्मीद की जा सकती है कि यह फाइट जबरदस्त रहने वाली है।
आ, बिल्कुल निश्चित तौर पर फाइट जो है ऐलनाबाद उपचुनाव के लिए जो है निश्चित तौर पर बड़ी जबरदस्त रहेगी, क्योंकि आ, तमाम पार्टियां अपने अपने कयास अब इस ऐलनाबाद उपचुनाव के संदर्भ में लगा रही है। आ, आ, कांग्रेस की बात करें, इनेलो की बात करें, वो ये कहेगी कि किसान आंदोलन में जिस तरीके से किसानों के साथ जो बर्ताव लगातार किया जा रहा है, चूंकि किसान अभी हम देख रहे हैं कि आ, जो Haryana से और दिल्ली के जो जुट, जड़े, जुटे हुए बॉर्डर हैं, चाहे वो टीकरी बॉर्डर की बात करें या फिर सोनीपत जो कुंडली बॉर्डर है उसकी बात करें, वहां पर किसान अभी भी बैठे हुए हैं। तो ऐसे में दोनों ही पार्टियां उन मुद्दों को भुनाने की कोशिश जो है आ, करती हुई नजर आएगी। इसके अलावा बीजेपी और जननायक जनता पार्टी की बात करते हैं तो वो आ, केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की जो योजनाएं आज जो है Haryana में चलती हुई नजर आ रही है, विकास परियोजनाएं, उनको आज जो है मुद्दा बनाने की जो कोशिशें हैं वो करती हुई नजर आएगी।
जी।
और निश्चित तौर पर यह जो मुकाबला है वो अब जो है दिलचस्प होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि हैवीवेट्स की बात करें तो हैवीवेट्स भी जो है मैदान में देखने को मिल रहे हैं अभय चौटाला के रूप में। और अगर जो, जो नए कैंडिडेट है, चाहे गोविंद कांडा की बात करें या फिर सेकंड हैवीवेट की बात करें Pawan beniwal, वो जो है कहीं ना कहीं मैदान में अब देखने को मिलेंगे।
बिल्कुल जबरदस्त फाइट यहां पर देखने को मिल सकती है, जबरदस्त मुकाबला देखने देखने को यहां पर स्पर्श मिल सकता है और इस बात की उम्मीद इसी से की जा सकती है कि कितना सोच समझकर, कितना विचार विमर्श के बाद, हालांकि इनेलो पार्टी इसमें सबसे आगे रही, इनेलो पार्टी की ओर से सबसे पहले अपने उम्मीदवार का ऐलान किया गया था और ऐसा लग रहा था कि वहां पर किसी तरह की स्पर्श कोई असमंजस की स्थिति थी भी नहीं, क्योंकि अभय सिंह चौटाला एक हैवीवेट कैंडिडेट हैं इनेलो पार्टी की ओर से। हालांकि जिस मुद्दे को लेकर उन्होंने इस्तीफा दिया था उसका हल अभी तक नहीं हुआ है। आ, किसान अभी भी आंदोलन कर रहे हैं और इस बात को लेकर लगातार स्पर्श सवाल उठाए भी जा रहे हैं उनके जो राजनीतिक विरोधी हैं कि भाई जब समस्या का हल नहीं हुआ है, जिस मुद्दे को लेकर आपने इस्तीफा दिया वो तो अभी हल ही नहीं हुआ, फिर आप चुनावी मैदान में हैं क्यों?
आ, बिल्कुल देखिए, इनेलो को इसी मुद्दे पर घेरने की जो कोशिशें हैं वो कांग्रेस भी करती हुई नजर आ रही है और भारतीय जनता पार्टी भी करती हुई नजर आ रही है। कांग्रेस में जब हमने कुमारी शैलजा या फिर विवेक बंसल से जब बातचीत की थी तो उन्होंने साफ तौर पर यही कहा कि जो मुद्दा इनेलो की तरफ से उठाया जा रहा था वो अभी तक सॉल्व होता हुआ नजर नहीं आया। इसी तर्ज पर हमने जब सिरसा से जो सांसद है सुनीता दुग्गल, उनसे जब बातचीत की तो उन्होंने भी ये कहा कि इनेलो आखिरकार ये चुनाव लड़ क्यों रही है, जब तक वो मुद्दा जिसको वो उठाती हुई नजर आ रही थी, जिस मसले पर उन्होंने चुनाव आ, आ, जिस मसले पर उन्होंने जो सीट थी ऐलनाबाद की वो छोड़ी थी, ऐसे में वापस वो चुनाव लड़ रही है। तो जो धन का उपयोग होता है, आ, जो आ, जो पब्लिक के टैक्स पेयर के पैसे का उपयोग होता है चुनाव कराने के लिए, उसको जो है जबरदस्ती एक बार फिर से जो है चुनाव में फूंकने का काम जो है इनेलो की तरफ से किया गया था। तो ये मुद्दा कहीं ना कहीं जो है घेरने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा इनेलो की जो परिस्थितियां है प्रदेश में, अभी मात्र एक भी सीट इनेलो की नहीं है।
जी
पिछले विधानसभा चुनाव में एक सीट इनेलो की तरफ से निकलकर सामने आई थी, उसको लेकर भी जो है जो जो विपक्षी पार्टियां है, कांग्रेस की बात करें, बीजेपी की बात करें, वो घेरने की जो कोशिशें है वो करती हुई नजर आती है। लेकिन निश्चित तौर पर ऐलनाबाद विधानसभा क्षेत्र की बात करते हैं तो अभय चौटाला एक मजबूत दावेदार जो है वो इस पूरे जो प्रत्याशियों का चयन हुआ है उसमें कहीं ना कहीं जो है कहे जा सकते हैं।
जी बिल्कुल। बिल्कुल स्पर्श, आप इस बड़ी खबर पर और इस उपचुनाव को लेकर नजर बनाए रखिएगा। अपडेट के साथ एक बार फिर से आपके पास जरूर आएंगे। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया।